English गुरुकुल परिवार का हिस्सा बनने के लिए और हमारे साथ अपनी English को इम्प्रूव करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए।
Hello Doston, आपका स्वागत है English गुरुकुल यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, हम में से हर कोई Beauty को अलग-अलग तरह से देख सकता है। हो सकता है आपके दोस्त को जो एक्ट्रेस खूबसूरत लगती है, हो सकता है वो आपको ज़्यादा खूबसूरत नहीं लगती। इसी तरह से अलग-अलग चीज़ें, हो सकता है आपके दोस्त को एक किस्म का फ्लावर बहुत खूबसूरत लगता है, हो सकता है आपको कोई और फ्लावर खूबसूरत लगता है। कहने का अर्थ ये हुआ कि Beauty या खूबसूरती उसकी हर एक की अपनी अपनी परिभाषा है, जो कि उसके चॉइसेस, उसके लाइक्स डिसलाइक्स के हिसाब से तय होता है। इस पोएम के अंदर पोएट E-Yeh-Shure, जिनका नाम लुइस एल्बिट है, वो अपनी Beauty की डेफिनेशन बताने जा रहे हैं। तो चलो देखते हैं कि पोएट के हिसाब से Beauty यानी खूबसूरती की परिभाषा क्या होती है। पोएट कहती है Beauty is seen in the sunlight. सबसे शुरुआत में उन्होंने सीन, जो चीजें हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं, हम उन्हीं को तो खूबसूरत मानते हैं जनरली। तो यहाँ पे वो कह रही है कि जो खूबसूरती है वो sunlight के अंदर, जो सूरज की किरणें हैं, जो सूरज की रोशनी है, उसके अंदर खूबसूरती है। The trees, जो हमारे आसपास जो trees है, जो पेड़ है, जो पौधे हैं, उनके अंदर उन्हें खूबसूरती दिखाई देती है। The birds, अब यहाँ पे आप देख रहे हो ये जो सारी चीजें हैं, जैसे sunlight है, सूर्य, सूरज की किरणें हैं, trees है, पेड़ पौधे हैं, birds है, पंछी है, कॉर्न ग्रोइंग जो मक्का होता है जिसे हम कॉर्न कहते हैं, जब वो ग्रो कर रहा है तो उसके अंदर भी उन्हें खूबसूरती दिखाई देती है। तो ये जो सारी चीजें हैं ये हमारे नेचर के अंदर हमें ये सारी चीजें दिखाई देती है। अब ये जो सारी चीजें हैं डे टू डे लाइफ की चीजें हैं। जैसे sunlight, ऐसा तो कोई खास दिन नहीं है कि सिर्फ उसी दिन sunlight आती हो, sunlight रोज आती है। Trees, trees हमारे आसपास न जाने कितनी trees है। Birds, आप चाहे जिस देश में रहो, जिस प्रदेश में रहो, वहां पे आपको birds दिखाई देते हैं। कॉर्न जो कि एक बहुत ही कॉमन सा प्रकार है, कॉर्न मक्का आपको हर जगह दिखाई देता है लगभग। एंड पीपल working, साथ ही साथ जो लोग काम करने वाले लोग हैं वो भी हमें हर तरफ दिखाई देते हैं। तो इस पैराग्राफ के अंदर हमें जो सारी चीजें दिखाई दे रही है ये सारी चीजें रेगुलर है, हमारी डे टू डे लाइफ का एक हिस्सा है। और साथ ही साथ वो करे और dancing for their harvest, और साथ ही साथ जो लोग हैं वो क्या करते हैं, dancing for their harvest. जैसे हमारे यहाँ बैसाखी का त्योहार होता है इंडिया में, साथ ही साथ अलग-अलग राज्यों के अंदर जब उनकी हार्वेस्ट आ जाती है, हार्वेस्ट का मतलब जब खेत का, खेत की फसल हम उसे निकालते हैं तो उस मौसम को हम हार्वेस्ट कहते हैं। तो जब फसल आ जाती है तो उस वक्त भी अलग-अलग राज्यों में उसे सेलिब्रेट किया जाता है, डांस करके सेलिब्रेट किया जाता है। तो पोएट कहते हैं इन सारी चीजों में उन्हें खूबसूरती दिखाई देती है। ये सारी ही चीजें डे टू डे लाइफ की चीजें, इनमें से उन्होंने ऐसे नहीं कहा कि Beauty is in diamonds, वो यहाँ पे डायमंड्स की, मोतियों की, हारों की, पर्ल्स की बातें नहीं कर रही है, यहाँ पे वो रेगुलर चीजों की बात कर रही है। और इसमें से हमें भी ये बात सीखनी है कि जो रोजमर्रा की जिंदगी है, जो डेली लाइफ है, उसके अंदर भी हमें खूबसूरती को देखने की कोशिश करनी चाहिए, जैसे पोएट ने हमें यहाँ पे सजेस्ट किया है।
Beauty is heardin the night. अब यहाँ पे वो कह रही है, पहले स्टांजा के अंदर उन्होंने कहा था Beauty is seen, यहाँ पे आंखों से देखे जाने वाली खूबसूरती की उन्होंने बात की थी। सेकंड स्टांजा के अंदर पोएट बात कर रही है Beauty is heard, जो खूबसूरती है उसे सुनने की यहाँ पे बात कर रही है। अब ये बात आपको हो सकता है कुछ अटपटी सी लगे, क्योंकि हम सब अपने डे टू डे लाइफ में हमारा एक ओपिनियन होता है कि जो खूबसूरती है उसे हम सिर्फ आंखों से देख सकते हैं, लेकिन क्या ये सही है? नहीं। आप कोई खूबसूरत सा गाना सुनिए, अपनी आंखें बंद करके आप बैठ जाइए, आपको आंखों का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं कर रहा है, और फिर आप वो गाना सुनिए, आप देखिए आपको कितना ब्यूटीफुल फील होता है, आपको कितना सुख फील होता है। यही तो कोई भी Beauty करती है, कोई भी जो खूबसूरती होती है वो आपकी अंतरात्मा को आनंद देती है, आह्लादित कर देती है। वही काम एक म्यूजिक भी कर सकता है, एक साउंड भी कर सकता है। तो पोइट कहते हैं Beauty is heardin the night. वो कहते हैं जब रात में वो सुनती है तो उन्हें उसमें भी खूबसूरती सुनाई देती है। विंड साइंग, अब रात के अंदर क्या-क्या अलग-अलग आवाजें आ सकती है। जो विंड है, जो हवा का झोंका है, वो साय कर रहा है। साय कर रहा का मतलब होता है जैसे हम आवाजें निकालते हैं, कुछ इसी तरह से जो विंड होती है, जो हवा का झोंका होता है, उसका आवाज कंटिन्यूअसली आता रहता है रात में, तो उसकी आवाज में उन्हें खूबसूरती सुनाई देती है। रेन फॉलिंग, बारिश के दिनों में जब बारिश की बूंदें गिरती है टप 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 टप, तो उसके अंदर उन्हें खूबसूरती सुनाई देती है। और singer chanting anything in earnest, और साथ ही साथ जो सिंगर है, जो गायक है, जो गीतकार है, जब वो चैंटिंग कर रहा होता है, चैंटिंग का मतलब होता है रिपीट करना। बार बार जब आप किसी चीज को रिपीट करते हैं तो उसे आप चैंटिंग कहते हैं। तो वो कह रहे हैं जो सिंगर है वो चैंटिंग कर रहे, हो सकता है वो प्रैक्टिस कर रहे हैं अपने म्यूजिक के एनीथिंग इन अर्नेस्ट। वो अर्नेस्ट का मतलब होता है सिंसियर या फिर सीरियसली। तो वो कह रहे हैं जब कोई सिंगर बहुत ही सीरियसली सिंसियरली अपने म्यूजिक की प्रैक्टिस कर रहा है तो उसके अंदर भी उन्हें खूबसूरती सुनाई देती है, खूबसूरती महसूस होती है। अब आखिरी स्टांजा पे आते हैं। आखिरी स्टांजा में वो कहते हैं Beauty is in yourself. अब सबसे आखिरी बात, हमने पहले दो स्टांजा के अंदर, पहले स्टांजा के हमने Beauty को देखा, हमारे इर्द गिर्द हमने Beauty को देखा। दूसरे स्टांजा के अंदर हमने Beauty को सुना, हमारे इर्द गिर्द जो नेचर है, हमने बारिश की आवाज सुनी, हमने हवा की आवाज सुनी, हमने गायक की आवाज सुनी, गीतकार की आवाज सुनी, हमें उसमें Beauty दिखाई दी। अब तीसरे स्टांजा के अंदर पोएट कहती है Beauty is in yourself. तुम जो ये वीडियो सुन रहे हो, तुम्हारे अंदर भी एक खूबसूरती है। Good deeds, happy thoughts that repeat themselves in your dreams. और वो कहते हैं तुम्हारे अंदर जो खूबसूरती है वो खूबसूरती है Good deeds की। यहाँ पे तुम्हारी शारीरिक खूबसूरती की बात नहीं कर रही पोएट, पोएट तुम्हारी एक्शंस की बात कर रही है, तुम्हारे कर्म की बातें कर रही है। जो तुम अच्छे काम करते हो, Good deeds का मतलब हुआ जो अच्छे काम तुम करते हो, साथ ही साथ हैप्पी थॉट, जो तुम्हारे अंदर खुश नुमा, जो खुशी भरे थॉट्स ख्याल आते हैं, उनके अंदर भी एक खूबसूरती है। और ये जो अच्छे काम करने की खूबसूरती है या अच्छे विचार आने की जो खूबसूरती है, ये खूबसूरती that repeat themselves in your dreams. अब इसका मतलब क्या हुआ, जब आप कोई अच्छा काम करते हो, मान लीजिए आज सुबह आपने किसी की मदद कर दी, तो उस रात जब आप सोते हो तो आपके ड्रीम्स के अंदर भी आपको वो जो डीड्स है, वो जो आपने एक्शंस किए हैं, उनकी खूबसूरती आपके ड्रीम्स के अंदर, आपके सपनों के अंदर भी आपको महसूस होती है। साथ ही साथ happy thoughts, जो अच्छे थॉट्स आप आपके दिन भर में आपके दिमाग में लाते हो, उनकी भी खूबसूरती आपके ड्रीम्स में आपको दिखाई देती है In your work. साथ ही साथ जब आप कोई अच्छा काम करते हो तो आप देखते हो आपके अंदर एक अलग सी ऊर्जा आ जाती है, एक एनर्जी आ जाती है। तो वही चीजें आपके वर्क के अंदर जब आप कोई काम करते हो खुश होके, happy thoughts के साथ जब आप कोई काम करते हो तो वो आपके काम के अंदर भी झलकने लगता है। And even in your rest. अब यहाँ पे जो आखिरी लाइन है इसके हम दो दो अलग मीनिंग निकाल सकते हैं। पहला मीनिंग इसमें अंदर ये हो सकता है जो आप रेस्ट करते हो, जब आप आराम करते हो, रेस्ट का मतलब तो आराम करना हुआ, तो रेस्ट जब आप करते हो उसके अंदर भी आपको खुशी महसूस हो सकती है। साथ ही साथ जो अलग एक इसका मीनिंग हो सकता है, रेस्ट का मतलब मृत्यु से भी यहाँ पे कनेक्शन हो सकता है। तो वो कह रहे हैं कि तुम्हारी मृत्यु के अंदर भी एक खूबसूरती है, सिर्फ जीवन के अंदर ही खूबसूरती नहीं है बल्कि मृत्यु के अंदर भी खूबसूरती है। कुछ इस तरह की बातें पोएट E-Yeh-Shure ने हमें इस पोएम के अंदर बताई है। उम्मीद करता हूँ आपको ये पोएम अच्छे से समझ गई। अगले वीडियो के अंदर हम इस चैप्टर के, इस पोएम के सारे क्वेश्चन एंड आंसर कवर करेंगे। Thank you very much.